हेलो एविर्वन एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके इपने इस यूटूब चैनल पे और आज की इस क्लास में हम एक बार फिर से डिसकस करने वाले हैं इंकम टेक्स की सेक्शन 43B क्लोज एच के बारे में और आज हम बहुत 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 धन्यवाद और उस में जो वीडियो था उसके अंदर जो कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोगे ने जो सवाल पूछे थे उन्हीं सवालों का जवाब हम आज एक हमारे ओपिस के अंदर नए अहीं मेमान सर बलवीर सिंग जी आपको देंगे सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे अंदर अप्लोड किये थे तो काफे सारे लोगों ने उस पॉइंट को स्किप कर दिया होगा जिसकी वज़े से वह नों ने उसी क्विश्चन को दुबारा रिपीट भी किया ले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपने हमारा उस फर्स्ट वीडियो को नहीं देखा भी तक तो वीडियो को आप जरूर देखिएगा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रेशन बॉक्स में भी मिल जाएगा और उपर आपको आई बटन पर इसका लिंक मिल लेकिन कुछ टेक्निकल क्विडियो के अंदर हम क्लियर करेंगे सर बिलविर सिंग जी के साथ में और वीडियो को आप ज्यादा ज्यादा शेर करें ताकि और भी अकाउंटेंट लोगों की और वीडियो के माध्यां से भी क्लियर हो जाएगी तो वीडियो का आप सुरूर स केता है भी आपको अपने सप्लायर्स को 15 दिन या 45 दिन के अंदर पेमट करनी होगी और MSME के अंदर उन्होंने दो केटगरी को है जो इन्वोल किया है micro और small को जैसके हमने micro के अंदर आमने फिसली बार भी हमने इसका definition बताई थी अगर आपकी plant and machinery के अंदर कोई investment है वो एक क्रोड तक है और जो टर्नावर है वो आपकी 5 क्रोड तक है तो वो आपको micro में cover होंगी अगर आपकी business की manufacturing की अगर investment 10 क्रोड तक की है plant, machinery और equipment इसके अंदर आपकी building वेगरा वो include नहीं है केवल plant और machinery और equipment और टर्नावर है जो 50 क्रोड तक होनी चीए तो सर सबसे बड़ा question यह पूछा गया था वी जो टर्नावर है 5 क्रोड तक और investment बोली गई है एक क्रोड तक यह 1 क्रोड तक होनी चीए एक क्रोड से कम होनी च fact है इसमें जो classification हो तीन category में किया गया है MSM को small, micro और medium सबसे पहले बात करेंगे अपने micro micro जो है वो किस तरीके से defined होगा वो defined होगा उसकी plant and investment तथा उसके turnover के base पे investment यदि किसी आपकी enterprises या manufacturing हो सकती है वो service industry हो सकती है यदि उसकी investment plant and machinery में यदि उसकी एक क्रोड से नीचे की हो तथा उसका जो turnover है वो 5 क्रोड से नीचे का हो वो कहलाएगी micro यदि उसका turnover investment का 10 क्रोड से नीचे का है तथा turnover है वो आपकी 50 क्रोड से नीचे का है तो वो कहलाएगी small ऐसे ही तीसरी category आती है medium enterprise उसके लिए क्या provisions है उसके लिए यह provisions है कि उसकी जो investment है plant और machinery यह हो सकता equipment भी उसमें 50 क्रोड से नीचे का हो तथा उसका जो annual turnover है वो आपका 200 क्रोड याई 250 क्रोड से नीचे का हो वो कहलाएगी medium enterprises जो medium enterprises है वो MSME में इस जो section है 43 close है जो अपना 43B-H close में cover नहीं होता है दो इस cover होंगे micro या small तो अब आपने ये question पूछा है कि turnover पांच क्रोड हो या 10 क्रोड हो तक की limit का जो भी प्रोविजन से मैं आपको clear करना चाहता हूं यदि कोई micro industry है और micro industry में उसका जो investment है plant and machinery में वो एक क्रोड से नीचे का होना चाहिए यानि एक क्रोड से उपर का नहीं होना चाहिए यानि एक क्रोड भी होनी होना चाहिए तथा उसका जो turnover हो 5 क्रोड से नीचे का होना चाहिए पांच करोड नहीं होना चाहिए, पांच करोड होते ही, वो अगली कैटगरी में चला जाएगा, यह दुनों शर्ते पूरी होगी, तब वो माइक्रो कहलाएगी, इंडरस्ट्री, तो यहन के हम कह सकते हैं, लेस देन, मोर देन की कैटगरी यहाँ पर नहीं है, नई अप्टू यह भी पूछा गया था, भी एक ट्रेडरस और मेनुफेक्चर के बीच की काणी है, यान की अगर एक ट्रेडरस किसी मेनुफेक्चर यूनिट से कोई पर सेज करता है, तो उस कंडिशन के अंदर, चा उस ट्रेडरस की लायबिल्टी भी बनेगी, भी वो अपना जो सप्ला मेनुफेक्चर यह अपनी इंडिस्ट्री चलाता है, वो अपनी सुविदा के इनसार माल खरीता है, हो सकता है वो ट्रेडर से माल खरीते, हो सकता है वो अपना मेनुफेक्चर से माल करीते, जिसको उसको मार्चन कम हो और उसको बेनिफिट हो, ताकि अपना प्रॉफिट अ लागून नहीं होगा एक मैनुफेक्चर यदि मैनुफेक्चर से ही माल करीता है और वो माइक्रो और समाल में कवर है तब उसको 45 डेज और जो 45 दिन की टाइम लिमिट जो सरकार ने बताई है उसके थहत उसको पेमट करनी होगी ऐसे ही रिवर्स केस में चलते हैं एक ट्रेड मैनुफेक्चर इंडिष्ट्री से मानलो लिये और माइक्रो में समाल में वो एंडिष्ट्री कवर उस केस में उसको पेमट है जो 45 दिन या 15 टाइम लिमिट है उसके तㅇस उसको करनी होगी warto लेकिन उस ने लास्ट के दोरान उसकि टॉटल मांटमें से इन्वोज के माउंट में से पांच जार रुपे की माउंट ओनों ने रोग ली रोगने की कंडिशन ये थी अब माने वो आपका मैनुफेक्चर कहता है भी हम इसका आपको क्रेडिट नोट इशू कर देंगी हमने आपको सेल बेसिस पे प्रोटिकेट के था आपने मारा सेल का टार्गेट अचीव कर लिया तो एसी सितिक अंदर आपका ये लमलब क्रेडिट नोट बनता है लेकिन एजोन का 30 मार्च 2100 तक इसका कंपनी ने क्रेडिट नोट नहीं दिया ठीक है तो क्या एसी सितिक अंदर आगर वो 5000 रुपे का बिलेंस आगे जाएगा 45 डेज का जो नियम है या 15 दिन का जो भी है रूल्स है उसके तहत उसको बुक्तान करना ही होगा किसी भी हालत में वो आप बियॉंड 45 डेज नहीं कर सकते हैं आपका एगरिमेंट हो सकता है 180 डेज का और 60 डेज का उसे कोई लेना देना नहीं है सरकार को वो 45 डेज में आपको जो मैनुफेक्शर है उसको बुक्तान ट्रेडर्स के द्वारा करना ही होगा क्योंकि इस टैप का क्विश्चन जिन्होंने भी पूछा था तो उनके एक बात ये कलियर है भी मान ले जी आप इस बात में मतरे ना भी ये मारा 5,000 रुपे का जो क्रेडिट नोट है ये थो हमें क्रेडिट नोट के गेंस्ट में मारा अकाउंट है जो क्लोज हो जाएगा लेकिन बड़ सरते ये भी आपका 31,3,2,000 चोईस से पहले पहले वो आपका क्रेडिट नोट आपकी बुक्स अप अकाउंट के अंदर क्लियर हो जाना चीए अधरवाइस आप जोते भी इसके जो हमारा क्रेडिट नोट है वो नेक्स्ट फाइनस लियर के अंदर आ जाएग मानली जी जिसे मैं AJ वेपारी हूँ मेरा कपड़े का वेपार है मैं कपड़े की शोप करता हूँ और मेरी एक manufacturing unit भी है जिसके अंदर मैं AJ पार्टनर के रूप में वर करता हूँ अब मानली जी मैंसा पार्टनर के अंदर कोई भी हो सकता है वहापर मैं AJ पार्टनर हूँ ल तो मैं दोनों जगह एजे माली कूँ तो क्या मेरे वो इसी कंडिशन के अंदर भी मेरी सिस्टन कंसर्म परन जो कि मेरी एक मैनुफेक्चरिंग यूनिट है उसको पेमिट मेरे को करनी पड़ेगी बहुत अच्छा कॉशन बुच्छा है यह मोंजी आपने क्योंकि ज़्यादा तर क्या करता है कि बंदा एक अपना बिजनस चलाता है ट्रेडर्स का और हो सकता है वो अपने अरनी को बनाने के लिए मैनुफेक्चरिंग में एजे पार्टनर जोइन कर ले जैसे कि आपने बता सबसे पहले यह शर्त है यदि उसमें कवर है तो आपको हर हालत में उस मैनुफेक्चरिंग कंसरन को सिस्टर कंसरन हो चैए उसको आपको बुगतान है 45 दिन जो भी टाइम लिमिट है उसमें आपको देनी होगी यह नहीं है कि आपकी सिस्टर कंसरन जब चाओ पेमड कर दो ऐसा कोई नियम नहीं है वो करना होगा जली नहीं कि तो वो प्रोविजन साप पर लागू होंगे और आपका जो परचेज है वो डिसलाउट मान ली जाएगी तो इस टैप का भी जिस क्विश्टन जिस बाई लोगों ने पूछा था तो उनके लिए भी एक बात कलियर हो च परचेज एक रहा होगा तो दो तरीखें के माल खृता है हो सकता ह वो कैपिडरी जो हो सकता ह हो रूटीन का जो अपरेशन का बिजनस है उसके लिए गुड्स करीदता हो जो नॉर्मल गुड्स करीदता है वो तो अपने P&L में वो डेबिट करता है यानि वो उसकी लागत पर्चेज है वो उसका डेबिट करेगा अपने ट्रेडिंग अकाउंट में करेगा और दूसरा जो उसने माल नहीं खरीदा उसने एक कैपिटल गूर्स खरीदा है हो सकता है उसने कंप्यूटर खरीदा हो, प्लांट एंड मिशिनरी खरीदी हो और हो सकता है उसने इस तरीके का प्रोडेक्ट खृड़िद हो जो बिल्डिंग के लिए खृड़िद लिए और कोई भी खृड़िद लिए जो कि उसकी फिक्ससर न का पार्ट थाय। वोट समॉल में कवर है उसको उसको जो 45 डेज में पेमट करना आनिवारे नहीं है उस पर ये प्रोविजन्स बिल्कुल लागू नहीं होंगे उनको गबराने की कोई चिंता नहीं है ठीक है तो अगर इस टाइप का क्यूशन जिन बाई लोगों ने पूछा तो उनके लिए ब कि इसका चो डेप्रीन का फिर क्या होगा हो सकता है क्योंकिे आपने कम्प्यूटर घ mathematically तो लगे गई आपको ग강ने की चिंता नहीं है आप निशन दर रहें कि यदी कैपिटल गुट्स है कोई खरीद है ऑर वह फिक्स एकशन है आपकी यदि वो fixed assets है तो उसकी payment 45 days में या 15 दिन में करने की कोई आफशिकता नहीं है यहनकी जो depreciation है वो आपका allow होगा उसको disallow के अंदर नहीं मना जाएगा बसरते वो चाहिए वो पेंडल का भी खर्चा क्यों नहीं हो तो सर नेक्स्ट कुछिशन ये भी लोगों दौरा सबसे ज़्यादा पुछा गया है अगर हम हमारे suppliers को MSME को अगर 45 days के अंदर बुकतान नहीं करते हैं तो इसके उपर interest का क्या पराउदान है पारी लोगों के कई बार क्या कि payment नहीं होते ही टाइम से हो सकता है वो creditors को बुकतान टाइम से ना कर पाएं 45 days में या 60 days में करते हैं जो उनका term conditions है इस case में creditors को जो बुकतान अपने नहीं करते जो manufacturing industry से आपने कोई माल खरीद है आप एक trader हो manufacturing से आपने माल खरीद लिया और payment आपको उसने टाइम से नहीं करी तो जो industry manufacturing है वो आपसे ब्याज लेगी creditors पर जो आपने माल खरीद है क्योंकि आपके तो creditors ही है माल इंट्रेस्ट चार्ज करेगा सबसे पहले question यह आता कि interest क्या होगा कोई interest 2% लेता है कोई 10% लेता है कोई 8% कोई 18% लेता है लेकिन MSME Act में जो sections हो ला है उसमें first clear रखा हुए है कि आपको जो interest है जो bank की निर्दारीत दार है उसका तीन गुना interest आप चार्ज कर सकती है वो industry कि interest बेंक 8% है तो तीन गुना हो गया यह नि मोटा मोटा दो रुपए सेकड़ा है जो इस परसेंट इंट्रेस्ट वो चार्ज करेगी अब 24% इंट्रेस्ट सो चार्ज कर दिया अब वो खर्चा है जो प सर्च है वो बिल्कुल भी पी इंडल में आएगा लेकिन वो as a disallowed expenditure माना जाएगा उसकी आपको switch the shoot नहीं दी जाएगी ठीक है यह condition लागू होती है अगर हम MSME को यानिकी suppliers को अगर 45 days के अंदर बुकतान नहीं करते हैं तो अगर हम within 45 days बुकतान कर देते हैं और उसके बाव क्योंकि उसमें delay of payment नहीं है यह क्योंकि आपने 45 days के बाद नहीं है within 45 days में यह payment करी है बिल्कुल वो तो allowed मान लिये जाता है वो allowed नहीं है क्योंकि delay of payment यह आपने करा है 45 days देन के बाद और वो बाद में interest charge करता है वो बंदा तब दिक्कत है यह दि बुकतानी normal routine में चल रहा ह इसमें करें वो तो आपका इंट्रस्ट नॉर्मल इंट्रस्ट है यानि वो इंट्रस्ट पैनल नेचर का नहीं है वो तो माल खरीता है 15 दिन के बाद यह दि उसकी condition है कि मैं 15 दिन में आपको बुकतान करूंगा तो 16 दिन में इंट्रस्ट चार्ज करेगा लेकि एक दिक्कत है इसमें सबसे ज़्यादा वो मैं आपको समझाता हूं क्या है कि 45 डेज मैकसिमम एक टाइम लिमिट डिसाइड कर रखी है वो जो जिससे आप माल खरीते हो वो कहते है कि मैं तो आपकी पेमट 30 दिन में लोंगा तो आपको बुकतान 30 दिन में करना होगा नहीं कि 45 डेज मे अब 30 दिन के बाद आप तो कहते हो जी उसमें तो 45 दिन के टाइम लिमिट है जो 15 दिन का जो टाइम गैप है आप कहते हो जी उसका जो ब्याज है वो तो मैं लगा सकता हूं नहीं ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है आपको बेसीकली जो डिले ओपेमट यदि आप क्रेटर्स क कि करते हो उसका या जी ब्याज है तो आपको वो इतंग जाएग वो लुटी रॉन नेew ducks दो कोई समस्या नहीं आतीब दिसमें कोई समस्या नहीं है आपका वह वह लगा देटेंगु명 कोई समस्या नहीं तर्साएग है अ आप प्रॉपर चेक देते हो और उसका आप कोपी रख लेते हो अपनी फाइल्स में लगाकर तो वो जर्नली उसको कवर कर लिया जाएगा क्योंकि ये कोई बड़ा इशू नहीं है हो सकता है बैंक में ज़्याता चेक है जो दो से तीन दिन में क्लीर होता है लेकिन अधिकांस जो इंडिस्ट्रीज है आज कल वो एनेफटी का यूज करती है ये सकरती हो तो सेम डे क्लीर हो जाता है उसमें कोई समस्या नहीं है यदि आप पेमट कर देते हो और वो दो तीन दिन के बाद चेक क्लीर होता है तो उसमें कोई ज्यादा परशानी की दिक्कत नहीं आएगी आपको क्योंकि उसमें ठीक है आपका स्पष्टि करेड़िता है मैंने चेक देदिये था उस दे नहीं चेक लगाया दो दिन के बाद लगाया तो ये चेक तो कलीर होई गया उसमें जाता दिक्कत नहीं है वैसे देखा जाए तो हमारी books of accounts के अंदर जो हमारी date of entry रहेगी वो 49,49 दिन की ही मानी जाएगी तो sir next question ये भी सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है भी जो commission agents के जो वेपारी होते है कच्ची आर्थ के वेपारी पक्की आर्थ के वेपारी क्या वो भी इस section के अंदर applicable है जो कच्ची और पक्की के जो वेपारी है जिसे उनको कच्ची का पक्की का आर्थ है कहते है त्रेडर्स हो सकते हैं रिटेलर हो सकते हैं इन पर ये section लागू नहीं होती बशरते कि उन्होंने जो MSME का जो लाइसेंस है वो सर्वीस में ना लिया हो क्योंकि जब वो बैंक से लॉन लेते हैं तो वो अपना सर्टिवेट लेते हैं क्योंकि बैंक वाले कहेंगे आप उद्वर रिश्रेशन करवा के लेके हैं वो अपना MSME का सर्टिवेट दो यदि बैंक से अपने लॉन हमारे से लेना है तो वो जाएगा अपना सर्टिवेट लेगा और जल्दबाजी में उसने सर्वीस कलेक्ट कर रखा है वहां तो वो तो सर्वीस में कवर हो गया वो तो फिर उनको दूजदा है यदि उसने ट्रेडर्स में लाइसेंस ले रखा है अपना फिर उनको दूजदा नहीं आएगी क्योंकि वो तो ट्रेडर्स ही हैं वैसे भी तो उनको फिर समस्या का कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी तो जो कच्ची आर्ट के और पक्की आर्ट के वापारी है उनको कोई परशानी का वैसे दिक्कत नहीं आएगी इस सक्षिन के लिए तो ही कह सकते हैं भी जो कमिशन एजेंट्स के जो बिजनस मेंन है वो इसकंदर कवर नहीं हो रहे हैं तो सर एक next question ये भी सबसे ज़्यादा पूछा गया था भी non audit case के अंदर क्या होगा भी वो कहते हैं हमारी जो net profit है 6% या 8% डिक्लेर हम कर देते हैं तो ऐसी condition के अंदर भी क्या हमारे ओपर ये जो section है वो applicable है ऐसे कर दाता जो अपनी books of account नहीं रखना चाहते हैं वो अपना profit है जितना भी turnover है उसका 6% और 8% जो भी जिस पर भी लागू होता है उसके ताहत अपना profit disclose करके अपनी return दाखिल कर रहे हैं उस पर ये section लागू नहीं होगी क्योंकि income tax में जो section है ये जो नई दारा है जिसमें दूड़े हैं आपको उसमें ये लिखा हुआ है कि जो sections है प्रजम्टिम इंकम जो है जब अपने return प्रजम्टिम इंकम के तहट अपने बरते हैं तो income tax में section 28 से लेकर ततारी सी तक की section माल ली जाती है उसका benefit उसको दे दिया गया तो वो फालतू में ये नहीं कि उसको disallowed कर दिया जाएगा ऐसा नहीं है कि यदी कोई बंदा सपश्ट दोर से जिसका turnover audited नहीं है उन-audited है वो फाइल ने छोटा turnover है एक करोड का है मालो और वो 8% profit disclose करता है आठ लाख रुपए उसने income दिखाई और अपनी ITR submit कर दिये इधर से उसके creditors हैं उसने बुक्तान नहीं करा 60 दिन तक उसने बुक्तान न देना है यानि creditors है उस पर उसको समस्या नहीं आएगी वी बुक्तान बाद में भी कर सकता है तुम कह सकते हैं इसके अंदर 44 AD वाले cover नहीं होंगे तो सर नेस्ट विशन ये भी आ रहे है भी अगर हम किसी MSME से यानि कि कोई manufacturing unit है उससे हमें AJ Unsecured Loan के रूप के अंदर हमने पैसा ले रखा है तो क्या वो Unsecured Loan का जो पैसा है वो भी हमें वी दिन 45 टेस कंदा करना होगा Unsecured Loan का मतलबी अपने जो बिजनस लाते हैं Unsecured Loan लेते हैं क्यों है 15 दिन के लिए 45 दिन के लिए तो लेंगे नहीं वो तो एक साल दो साल के लिए लेंगे तक कि अपने दीरे दीरे उसको जैसी profit और अपने उसको payment कर दे यदि कोई MSME से यदि अपने Unsecured Loan ले रखा है औ और आपकी industry है जो manufacturing है या traders है जो भी है और MSME से आपने यदि कोई micro small से यदि Unsecured Loan ले रखा है तो उस पर यह section लागू नहीं हो गया आप जरूरी नहीं है कि उसका 60 दिन में बुक्तान करो 45 दिन में करो 15 दिन में करो कोई ऐसी tension नहीं है क्योंकि उसमें आपको डरने की पार्ज हो सकता है क्योंकि Unsecured Loan का interest है वो भी तो आपका पी इंडल में खर्चाएगा वो भी आपका बिल्कुल allowed मना जाएगा उसमें कोई भी गवराने की चिंता नहीं है तो सर यह काफी सारे monster question थे जो हमारे last video के अंदर comment box में लोगों के दुबारा पूछे गए थे अब सर एक important question यह है AJ accountant की view से मैं आप से AJ accountant की view से एक question करूँ अगर इस video को कोई accountant की view से देख रहा है तो इस question को आप जुरूर द्यान से देखिएगा तो सर मान लिजिए 31-34-34-34 की जो balance it बनेगी उसके अंदर मेरे creditors भी शोंगे तो आप उस credit को किस view में देखा हुए कैसे पता चलेगा आपको भी कौन से 45 days से पहले किया है कौन से बात किया है कौन सी की payment आगे हो चुकी है हो चुकी है नहीं हो चुकी आपको फिर उस amount को कि किस तरीके से consider करोगे as a CA यदि कोई एक CA कोई भी CA यदि कोई किसी इंडिस्ट्री का यदि वह audit करेगा चाह सर्विस इंडिस्ट्री हो चाह वह manufacturing इंडिस्ट्री हो जब वह audit करेगा तो सबसे पहले है है चेक करेगा हो सकता है वह trading industry भी हो वह 31 मार्स 2024 की जब audit करेगा तो उ मेंसे कौन से इतने क्रेटर्स है जो 45 डेस से बिहोंड है यानि जिनकी बुक्तान है जो 45 दिन से नहीं हो रहा तो वह deadline है वह आईगी आपकी 15 फरवरी 2024 यानि 15 फरवरी 2024 से जो पहले के क्रेटर्स होंगे उनको तो आपको बुक्तान किसी भी हलत में करना ही होगा यदि उसक कि 15 फरवरी वाले जो क्रेटर्स हैं उसका 31 मार्च को बुक्तान करना है पहले तो वो देखेंगे हम कि उसका बुक्तान हुआ या नहीं हुआ यदि नहीं हुआ तो वो डिसलाउड है फिर एक condition और है इसमें कि हो सकता है कोई क्रेटर्स ऐसे हैं जो 31 मार्च को तो आ रहे है उसके बाद भी देखना है 31 मार्च 24 के बाद भी 45 में बुक्तान हुआ या नहीं हुआ हो सकता है उसने ओडिट तो अपनी वो गएगा कि मैं तो 31 मार्च 24 की ओडिट हो नहीं बाद में मैं क्यों देखूं ऐसा नहीं है उसको 31 मार्च 24 के बाद जो कि 15 माई 2024 तक उसकी बुक बुक्तान हो जाने चाहिए जो बैलेंशीट में आपके 31 मार्च 2024 को क्रेटर्स आएंगे बुक्स में आएंगे उसका बुक्तान भी यदि 15 माई 2024 तक नहीं हुआ तब भी वो डिसलाउडी है यह विशेश द्यार रखना है इन चीजों का जब एक आप आप अडिट करो आपको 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 रखना होगा चलिकी एज एक आपको देखा जाए तो हमें तीन टाइप की डेट्स को एक बार हमारी बुक्स आप अकाउंट्स के ओपर फिल्टर लगाना होगा सबसे पहला तो पंदरा फरवरी तक जो हमारी क्रेड़िट की अमाउंट आ रही है उसको हमें एक तरफ लिखना होगा और उन सभी की लिष्ट हमें बना लेनी होगी उसके बाद में हमें देखना होगा 15 फरवरी से लेके और 31 मार्स तक के तो हमें उनके दोरान वो डाटा हमें वी लूक अप करना होगा भी कौन से ऐसे क्रेडिटर है जो 15 फरवरी तक भी आ रहे थे औ उनको शोट आउट करना होगा उसके बाद हमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी वी जो हमारा 15 माई 2014 नेक्स्ट फाइनस लियर भी इसकंदर एक बार हमें इंक्लूड करके देखना होगा वी जो हमारा माली जी कोई मार्स के अंदर हमारे पास इन्वोईस आया उसकी 15 माई तक का भी एक बार हमें इस डेटा को अनलाइस करना होगा क्या जो 31-30 या 30 मार्च को जो इन्वोईस हमारे पास आये थे उसकी पेमेट भी 15 माई तक बुकतान हो चुका है यानिकि CA लोग इन सबीको तीन अलग लग भी उसे इन डेटा को हमारी बुक्स अप टेंट मान लो चाहिए आप एसे को एजे बिजनसमें मान लो भी आपको क्या लगता है भी यह जो सेक्शन लागू करने के बाद में CA लोगों का काम बढ़ गया है बेल्कुल CA लोगों का काम थोड़ा इसमें टेंशन वाला है क्योंकि वो उसके जब वो 3 CD में अपनी टेक् साइन नहीं कर पाएगा क्योंकि उसको प्रॉपर एक एक लेजर चेक करना होगा तब ही जाके उसकी एक बैलेंशीट प्रॉपर वो साइन कर पाएगा दिक्कत आएगी लेकिन यदि कोई ऐसा अकाउंटेंट जो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट प्रॉपर तरीके से मंटेन सही रखता है बुक्तान टाइम से करता है उनको तो परशानी है नहीं जो नहीं प्रॉपर मंटेन करते हैं उनको परशानी का सामना करना पड़ेगा वो इंकम का पार्ट हो गया क्रेटर्स यदि उन्होंने बुक्तान ही करा अभी भी मैं आप से नहीं चितने भी आपके आता है या वपारी लोग है यह सर्वीस प्रवाइडर है या ट्रेडर्स है यदि वो में से में किसी से माल करीदें है वो माइक्रो में है इंड़ेटरी और यदि वो स्मौल में मीडिय betterMO का छोड़ दो एक बार माइक्रो और आपकी समौल इंड़ेगे हैं यह उनसे कोई मा में वो जो माल खरीद है वो डिसलाउड होकर उनकी इंकम में ना जुड़ सके तो I hope कि almost आपके जो question थे जो last video के थे वो clear होगे फिर भी अगर इसके बावजूद भी आपकी कोई query आपका suspense आपको कोई question बसता है तो आप definitely हमें comment कर दीजिएगा हम पूरी courses करेंगे next video के अंदर आपके सवालों का जवाब देने के लिए तो आज की वीडियो अगर आपको कैसे लगी आप हमें ये भी comment करके जुरूर बताना वीडियो अगर आपको पसंद आई हो knowledgeable लगी हो तो accountant लोगों के साथ, businessman लोगों के साथ, tax professional लोगों के साथ आप जुरूर शेयर कीजिएगा चै आपको नए नए अपडेट है जो लगातार मिलती रहेगी, तो sir last के अंदर आपको any suggestion कोई देना चाहोगे आप, मेरा ये suggestion है कि इस channel का आप एक तो subscribe कर लें, ताकि आपको जो भी समस्यां आएंगी आपको उनका समाधान automatic है आपके, जो भी आपने channel समस्याई कर रखा होगा आपको मिलता रहेगा समय समय पर, क्योंकि हम लगातार वीडियो डालेंगे इस पर, और यदि किसी भी असैसी का, यदि कोई questions है, आप comment box में वो जरूर लिखें, ताकि हम उनका proper next वीडियो में reply दे सकें, उसको हम सामिल कर सकें, उस question को, इसी के साथ ही हम विराम करते हैं, जैहिन जैबारत